हलो दोस्तों मैं हूँ प्रियांश दुबे और आप देख रहे हैं परिकलकरा इंस्ट्टूट दौर के ओफीशियल लिडिक चैनल को इस पर्टिकुलर लेक्ट्ट्ट्ट्ट्र में मैं बात करने वाला हूँ कि अगर इस पर्टिकुलर हफते में जो आपको पता है कि आप वीडियो और वीडियो में मैं आपको बताया था उसके अपरेल के लास्ट हफते की बात करी गई थी और अपरेल लास्ट हफता स्टार्ट हो चुका है अब देखना ये बात है कि एक्षुल में किस देट को नोटिविगेशन आता है और नोटिविगेशन आने में अभी आ जाता है या थोड़ा टाइम और लगता है लेकिन ये बात तो फिस देखे वेकेंसी तो डेफिनिकली आपके सामने आने वाली है लेकिन एक चीज़ी मैं आपको बना दू कि इस ब मतलब होता है उसका मतलब ये होता है कि जिन लोगों को टेंपररी वेसेस पे या फिर कुछ पर्टिकुलर टाइम के लिए गवर्मेंट ने अनौकरी पर रखाओ लेकिन अब ये समवीदा परीक्षा समवीदा साल सिक्षिक साला परीक्षा नहीं होगी यानि कि अब आप अ परीक्षा होती है यानि कि इस टाइप से जो भरती होती है वही भरती आपके या भी होगी असिस्टेंट मतलब जो पहली से बाजबी तक के लिए उनको लोग डिविशनल टीचर पांच भी से आट भी तक अपर डिविशनल टीचर और नौवी से बारवी तक आपके ग्रेट के अलावा इनको वह सारी सुगिणाएं मिलेंगी जो एक्शुर में एक टीचर को मिलना चाहिए यानि कि अब जो समवीदा नाम का जो टाम अपन यूज करते हैं कि समवीदा सिक्षक साला परीक्षा अब वो समवीदा भरती के नाम से परीक्षा नहीं आएगी कि थरी यूज करूंगा क्योंकि थोड़ा टाफ है लडेटी यूडेटी की आदक डालना काफी दुनों से यह चीज को यूज के जा रहे हैं तो बात करेंगे इस पर्टिकॉल लेक्षर में कि किस तरीकिसी चीज की तयारी करी जाए और अगर आप प्रिवेस नियूस को अगर नहीं तो बात करेंगे वर्ग दीम की अफिर वर्ग दो की बात करेंगे वर्ग एक के बारे में ज्यादा बात नहीं है करूंगा क्योंकि वर्ग एक के बारे में अगर मैं बोलू तो वर्ग एक के लिए आपको ग्रेजुईशन लेविल की तयारी पूरी की पूरी की पूरी कम्प्लीट करना पड़ेंगे यानि कि ग्रेजुईशन लेविल पर जो आपने सब्जेक्स लिये जाएं मतलब ओवर जो सब्जेक्ट में आपके स्पेशल आईशन है वो सब्जेक्ट आपको तयार करके रखना पड़ेंगे तब चापके ग्रेड वन की तयारी या फिर ग्रेड वन का एक्सां क्लियर होगा और पटिकुलर लिए अगर मैं बात करूं कि सम्विदा ग्रेड वन का जो एक्जाम करके रखना पड़ेगी क्योंकि वहां पर जो कोश्चन आइगे वह आपको एक्षट में ग्रायूशन लेवल के कोश्चन स्पेस करना पड़ेगी पर्टिकुलरली अभी मैं बात करूगा कि grade 3 और grade 2 के जो लोग तयारी कर रहे हैं इनके maximum लोग grade 2 और grade 3 वाले हैं तो उन लोग के तयारी में क्या करना चाहिए सबसे पहले में बात करते हैं grade 3 के तो grade 3 के अगर हम बात करे जाए तो grade 3 में जैसा कि आपको बता है कि grade 3 में जो basic से subject होते हैं वो होता है पाल विकास और सिख्षक शास्त्र इसके अलावा एक होता है पर्याबरण इसके अलावा एक होता है English, Hindi और Maths अब अगर आप समझीदा सिख्षक वर grade 3 के ते आई कर रहे हो तो एक चीज़ में आपको बहुत अच्छे से clarify कर दूँ कि यह जो बाल विकास और सिख्षक शास्तर वाला subject है यह teaching के लिए बहुत important है यानि कि अगर आपको teaching करना है तो यह subject लगभग लगभग almost किसी भी state में TAT का examination होता है यानि कि teachers are eligible to test अगर बात करी जाए तो TAT का examination होता है किसी भी state में चाहे वो UPTAT हो चाहे वो CTAT हो 36 का TAT का examination होता है या फिर अगर अगर आपको बात करी जाए तो जहां या फिर READ का examination हो आपको बात करना ही तो कोई भी exam हो उसमें किसी भी examination में यह subject बहुत compulsory होता है तो यह subject तो definitely आने ही आने वाला है इसके अलावा English, Hindi और Maps की तयारी आपको करना ही पड़ेगी क्योंकि आपको basic understanding सारे के सारे subjects की होना चाहिए क्योंकि तो grade 3 का paper होता है वो class 5th तर्थ होता है तो जब फर्स से लेकिए आप 5th class तर्थ को पढ़ाते हो तो वहां पे कोई distinguish नहीं क्रिया जाता कि आप science background के तो आप science ही पढ़ाओगे आप math background के तो आप math ही पढ़ाओगे आप से उमीद करी जाते ही कि आप सारे के सारे subjects में निपर होगे और सारे subject पढ़ा सकते हो और मदबदेश government की में बात कर दो मदबदेश government में पर्यावरेंट का subject चलता है जिसे हम social science जो हम आँगे चलके पढ़ते हैं तो मदबदेश government में पर्यावरेंट का subject चलता है जो आँगे चलके social science में करणवाट हो जाता है और इसके लावद कुछ लोग ऐसे भी होंगे जो Sanskrit है Urdu की तयारी कर रहा होगे तो Sanskrit है Urdu वाले subject वाले subject वाले जो भी है उन्हें अपना subject तयार करके रखना है यानि कि basic level पे यह subject change होने का जो पूरा का पूरा scenario है मतलब उमीर है यह काफी तदर कम है यानि कि English, Hindi और Math यह subject पो आना ही है बाल विकास भी 101% आएगा ही क्योंकि बाकी सारे states भी इस examination को जो regular basis पे conduct कर रहे हैं उनके syllabus का यह part है बाल विकास और शिक्षा शास्त्री यानि कि आपके examination में यह part definitely आएगा हो सकता है कि कुछ syllabus extra include किया जाए वो हम notification के बाद तयार कर लेंगे लेकिन इन subject पे हम पकड बनाके रखना पड़ेगी और अगर आप ऐसा नहीं करोगे तो आप खुद को बहुत बढ़ा धुका दे रहे हो और ऐसा अगर आप वेट कर रहे हो कि notification आएगा notification के बार में बता दूँ कि सबसा लंबा जो exam slot चलेगा यह grade 3 का चलेगा फिर उसके बाद जो second number चलेगा और grade 2 का चलेगा और grade 1 वाला सबसे छोटा slot होगा यानि कि हो सकता है कि एक दिन में पूरे का पूरे examination conduct हो तो यहाँ पे अगर आप grade 3 के बार में सोच रहो तो यहाँ पे जैसे ही notification आएगा notification के विटे नमात यानि कि एक महीनी के span में आपको पूरे के पूरे 5 subject तयार करना पड़ेंगे इसलिए आप इसे basic level पे आप अभी तयार कर सकते हो basic level पे किस तरीके से तयार करना है मैं आपको बता देता हूं कि English, Hindi और Maths यहाँ पे 10 वी क्लास तक का English, 10 वी क्लास तक की Hindi और 10 वी क्लास तक का Maths आप जाहू तो MP Board की बुक से पढ़ लो चाहिए तो आप CBC Board की बुक से पढ़ लो सिर्फ स्कूल की बुक से काम चल जाएगा माल लीजे मेरी बात अगर आप English, Hindi और Maths पर यार करना चाहते हों सिर्फ आप स्कूल की बुक्स भी पढ़ लोगी तो आप आराब से काम कर सकते हो English और Hindi में Mostly जो पूरे का पूरा pattern है वो comprehension pattern है यारी कि वहाँ पे आपको paragraph waste दिए जाएगी question उसके बाद उसके अनाम और बाकी के बाकी सारे question रहेंगे grammar based तो paragraph based तो grammar based जैने की comprehension based ये दोनों के दोनों English और Hindi वाल subject आने वाल है बाल विकाफु सिक्षा साहस्त्र का मैं regular basis पे cover कर रहा हूं और इसके अनावा जो theory वाले lecture से दो पढ़ेगी को दो महिने का time बचाओ तीन महिने का time बचाओ इन पांस अगर पित्री अच्छी पकड़ बना लीजिए और यहां पर अगर आपने पकड़ बना ली तो 100 अपर सार आपका examination निकलने वाला है कोई तीछरी book refer करने की जरूवत नहीं है सिर्फ और सिर्फ स्कूल लेवल पर जो book चेल रहीं सिर्फ आप उनको भी पढ़ लोगे ना तो आराम से आपका examination निकल जाएगा बाल विकास के लिए मैं बता दू बाल विकास के लिए बहुत सारे लोग सोचा है कि बाल विकास के लिए कौन सी book refer करने है यूपी टी लेवल पर यूपी टी लेवल पर या फिर आप टी लेवल के अगर बात करे जाया तो टी लेवल पर बाल विकास के बहुत सारे complications के पनी book निकाल के रखिये तो अगर आप कहीं पर भी किसी भी शौप पर जाओ वहां पर सिर्फ आप इतना बोल दो कि मुझे बाल विकास हो सिक्षे साहत रगी एक अच्छी सी book चाहिए तो चाहे वो यूपी टी एटी की book हो रीट की book हो या सी टी एडी की book हो वो आपको एक बाल विकास की book है में लिए जोग्राफी और आसपास का इन्वाममेट ये सारी की सारी चीज़ा आप बहुत अच्छे से कवर कर सकते हो अगर आप NCRT की book को अगर आप रेफर करना चाहते हो तो इसके लिए भी आप NCRT का एप यूज कर सकते हो ये NCRT की book ऊपर और मतलब ऑनलान फ्री इसके अलाबा English और Hindi को हम consider English और Hindi तो ही तो इसके बारे में तो सेम ही तर्यार है कि कुछ special कंदी की जरूवत नहीं है बाकी बचा हुआ science जो science background वाले तो science, maths और जो इसके लाब जो arts background वादे हैं उनके लिए social science यानि की SST for the arts background तो यह अब में बात कर रहे हैं वर्वी दोग पील का हुआ हम वाती कर रहे थे तो यह चीज़ें तो ठीक हैं कि English हिंदी तो हमने तयार कर लिए English हिंदी की तरह आबा मार्स और साइंस हमें तयार करना है और यह लेकिन इन चीज में आपको बहुत अच्छे से दिखा दूँ कि particularly जो चीज आपको यार रखना है और जो चीज आपको समझ पर आना चाहिए वो क्या बताने की कोशिश कर रहे हैं कि particularly अगर देखा चाहिए तो यहां पे अगर देखें तो यह आपके सामसे science for maths का जो actual एक्ट्व में जो paper वह था जा आपके सामसे दिखाए दे रहा है और इस paper पर अगर आप एक बद नजह डालें तो आपको दिख रहा होगा यह चीज कि फूरी की बूरी कॉरी को स önहें कि अरफ बहुत शूंग को अगरा भ्हान दें, मिक्री कॉंतम संख्यां रिटारिक करते हैं यह और मैंगिक कौंटम नंभर इसकर वी इसकर वी इसक्रूज जुटू, विच वन इसाथ जूड़ अपसेट, विच लुड़ होड प्यूप वी इसलिक भॉम्ब, और वाइवर पेविया और हईथ इसे कारें था राउपड़े व इसे नाई व राउन इसे कैसे क्या है यह क्षंटिन के मिली बात करे जाए तो 12 तक किसा किसा क्या पूशन से और अगर अमबाद करें चला थोड़ा सा मास की उपर यह अगी जो नियोमेरिकल यह रिलेशन यह सारका सारा मैक्जिमम अगर एट मैक्स भी अमबाद करें तो भी 12th standard की सारी की सारी चीजे हैं अगर हम फोड़ा मैक्स की तरफ चलाएं अगर अगर आपके सामने एजेज आ गया एरिया आ गया एक्स एस्टो पावर आ गया एक्सपोनेशल कॉश्चन आ गया फैक्टर्स आ गया गया गोड़न खंट आ गया सामान तक चला रभुच आ गया तो यहां पर आपके चीज समझना पड़ेगी यह के पुरे को पुरे को पीपर आ रहा है पीपर का लेवल है it is up to the 12th standard यह यह मैं वर्वे 2 के बारे माता रहा हूं कि वर्वे 2 के जुरे को पेपर का लेवल आता है 12th standard तक की Quesn आते है और अगर आपके 12th standard की Quesn अगर आप अच्छे सकना चाहते हो एपको marginalized writer कि आपने books पूरी पुरी cover होना चाहिए उसके बाद ही आपको ब Other Student founder की question कर सकते हो इस प्वोwnजन थी कि आपको पता होना चाहिए कि कौनसी level की question आपको layers करने वाले हो ऑर वही आपको उसी type न question आपको तयार करना है तो यह आपको एक basic idea यह चीज का दे देता है आगर आप देखा चाहे तो basic idea आपको इस चीज का मिल जाएगा कि आपको तयारी कहां पे करना है तयारी आपको किस तरीके से करना है तो अगर आप paper को इक पर ध्यान सा देखें और इस तरीके paper आप नहीं से download कर सकते हैं तो इन papers को अगर आप ध्यान दे पेपर पे तो यह पूरा pattern जो है यह 12th standard तक का है तो अगर grade 2 की बार करेज रहा है तो यहां पे आपको 10th की जगह 12th standard तक सारी की सारी चीज की तयार करना है कि science या फिर आप किसी भी background को belong कर रहा हो तो आपको 12th standard तक की सारी चीजे कंप्लीट करना है तो इसके लिए standard जो source होता है वो होता है आपका NCRT मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ NCRT मैं बहुत ज़्यादा प्रेफरेंस देता हूँ क्योंकि यह मुझे किताब पे बहुत भरोसा है और यह personal experience से बता रहा हूँ कि किताब बहुत अच्छी होती है और अगर आप चाहते को 12th तक आप चीज़ों को complete कर सको तो आप इस what is graduation? यानि कि graduation होके आपको 12th class तक अगर आप graduate हो तो आप 12th class तक को पढ़ा सकते हो तो अमीर भी आपसे question दूसरी type से करे जाएंगे और आप believe मानिए शीच को कि इस बार examination tough होने वाला है और वर्ग 2 और वर्ग 3 चाहो तो वर्ग 1 वर्ग 1 एकर exam तो extremely tough होते है क्योंकि उसमे जो चीजे पूछे हैंगी 12th class तक ही पूछे हैंगी तो आपको इस तरीके से तयारी करके चलना है कि आप आराम से इन चीजों को manage कर सको अगर अभी सदेखा जाए तो आपके पास time काफी कम बचा है और अगर time कम नहीं भी बचा है आपको एक महीनी का time भी बचा है तो भी आपको एक particular pattern में तयारी करना पड़ेगी ताकि आप इस लिवस को complete कर पाऊ तो इस वे में अगर आप एक organized वे में चीजों को तयार करोगे आप एक sample पर चाहो तो download कर लेजे, RET के पर आप download कर सकते हो, UPTAT के पर download कर सकते हो और इस तरीके से कर आप तयारी करोगे तो आप definitely succeed सक्रेट हो जाओ तो मिलता हो मैं आप से लिए लेक्षा में तब लेक्षा में अपना के लिए stay tune, take care and have a nice day